Hello friends, welcome back to my channel Priya के रसोई। आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग सब मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज सोच रही थी क्या बनाऊँ, तो फ्रीज में मुझे एक पैकेट मिला जो दीपक जी मंगा के रखे थे, जिसकी मैंने सब्जी बनाई है। आप देख सकते हैं सब्जी कितनी टेस्टी और यमी लग रही है। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इसे निकालने के लिए ना आप डायरेक्ट अगर इसे स्टिक से निकालोगे तो नहीं निकलेगा। आप देख सकते हैं ना, मैं निकाल रही हूँ पर खींचने पे भी खींच नहीं रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले पानी गर्म करेंगे। जैसे ही हमारा पानी गर्म हो जाएगा ना, सारे सोया चाप स्टिक को इसमें डाल देंगे। दो मिनट इसे अच्छे से बॉयल होने हो, होने देंगे। जैसे ही ये बॉयल हो जाएगा हम इसे निकाल के एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ज़्यादा बॉयल नहीं करना वरना ये गल जाएगा। तो चलिए, आज हमारे यहाँ बहुत बारिश हो रही थी और दर्श अभी तक स्कूल से आया भी नहीं था। मैंने सारे स्टिक को निकाले, उसे ठंडा होने दे दी। तब तक मैंने कुछ मसाले लिए जिसे हमें कूटना है। दो तेज़ पत्ता ली हूँ, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो चार लौंग, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, पाँच से दस काली मिर्च। तो तेज़ पत्ता दालचीनी को छोड़ के बाद बाकी मैं सारे मसाले को कूट लूँगी और इस प्लेट में ही ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो चलिए इसे निकाल लेती हूँ और इसमें जो भी इलायची और बड़ी इलायची का छिलका है मैं निकाल दूँगी। आपको अगर पसंद है तो आप डाल सकते हैं, एक्चुअली मेरे घर में पसंद नहीं है किसी को। और हमारा मसाला रेडी हो गया। तो एक बार हम अपने चाप को चेक कर लेते हैं। चाप ऑलरेडी हमारा ठंडा हो गया और एक चाप और निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं ना कितना ईजिली ये निकल जाता है। तो इसी तरह आपको जब भी निकालना हो तो आप गर्म पानी में इसे बॉईल कर लीजिए, ईजिली निकल जाएगा। और अब हम इसे कट कर लेंगे। मैं इसे इस शेप में कट कर रही हूँ, आपको मोटा पतला अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और अब इसमें हम एक मैरिनेशन करेंगे। वैसे इसमें ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं होते। मैं यहाँ पर डालूंगी one four teaspoon black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा नमक। इसे अच्छे से टॉस करके मिक्स कर लेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। वाइट ग्रेवी में वैसे भी हल्दी मिर्च ये सब यूज़ नहीं होता है। तो चलिए एक पैन लेंगे, उसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही तेल हमारा गर्म हो जाएगा चाप को इसमें डाल देंगे और चाप को अच्छे से दोनों तरफ से हम अच्छे से पका लेंगे। ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं पकाएंगे। आप चाहो तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैं इसे शैलो फ्राई ही कर रही हूँ यहाँ पे। तो आप चाहो तो इसे ज़्यादा ऑयल डाल के डीप फ्राई कर लीजिए और भी अच्छा हो जाएगा। और जब तक चाप फ्राई हो रहा है ना, ये ग्रेवी के लिए मसाला रेडी कर लेंगे। तो मैं एक कप दही ली और आधी कप काजू, इसका फ़ाइन पेस्ट बनाना है। आप चाहो तो काजू को ना पंद्रह से बीस मिनट गर्म पानी में डाल दीजिए तो सोख हो जाता है, तो अच्छे से पेस्ट बन जाता है। और आप देख सकते हैं मैंने पेस्ट बना लिया है। कच्चे काजू को पीसने में थोड़ी परेशानी होती है। तो चलिए दोनों तरफ चाप को पलट पलट के हम अच्छे से पका लेंगे। अब आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट चाप हमारा रेडी है। मैं इसे एक एक करके धीरे धीरे निकाल लूँगी।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं चाप हमारा रेडी हो गया। मैं इसे साइड कर दूँगी और इसी पैन में ऑयल काफ़ी है तो मैं और ऑयल नहीं डालूँगी। अब मैं यहाँ हाफ टी स्पून जीरा डाली हूँ, दो तेज़पत्ता डालूँगी, थोड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा डाल दूँगी और जो मसाले भी कूटे थे वो यहाँ पे डाल दूँगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और यहाँ पे ये डाल दूँगी थोड़ा सा black pepper powder half teaspoon और अदरक हरी मिर्च जो कूटा तो वो भी यहीं डाल के इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। और एक चम्मच जगह यहाँ धनिया पाउडर, इसमें ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं होते। इसे गैस अब यहाँ मैं बंद कर दूँगी, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। और साथ ही डाल दूँगी ये धनिया जो काजू दही का सॉरी पेस्ट बनाया था। और इसे डाल के ना तुरंत चलाते रहिए, रुक थोड़ी देर ना इसे स्टॉप नहीं करना वरना ये ना फट जाता है। तो मैं डाल के ना कंटिन्यूसली थोड़ी देर चलाती रही। और अब यहाँ पे डाल दूँगी फ्रेश मलाई, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देना है। मैं घर की मलाई मलाई यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास घर वाली फ्रेश मलाई नहीं है तो जो मार्केट वाली अमूल वाली आती है आप वो भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और थोड़े दो से तीन मिनट से भुनते हुए हो गए। अब यहाँ पे मैं थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल दूँगी, इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ना येलो येलो ऊपर से ऑयल रिलीज़ हो रहा है। और ये अब यहाँ पे मैं चाप डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करके मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल दूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है फिर से अगेन। और आधी कप मैं यहाँ पे पानी डाल दूँगी। आपको चाहिए ज़्यादा ग्रेवी तो थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल सकती है, पर इसकी ग्रेवी पतली नहीं होती है, थोड़ी सी थिकी होती है। तो मैंने हाफ कप पानी डाल दिया, मिक्स करके ढक दूँगी तीन से चार मिनट के लिए। और अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी थोड़ी सी वन फोर्थ टी स्पून चीनी, जिससे अगर दही थोड़ी भी खट्टी होगी ना तो वो बैलेंस हो जाएगी। और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये ऑप्शनल है, आप इस ग्रेवी में कोशिश कीजिए फ्रेश कर्ड बिल्कुल यूज़ करने से उस, उससे अच्छा रिज़ल्ट आता है। और थोड़ी सी यहाँ मैं डाल दूँगी भुनी हुई कसूरी मेथी, इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और ढक दूँगी। तो चार मिनट बाद जब ढक्कन हटाऊंगी, आप देख सकते हैं पूरे ग्रेवी से ऑयल और घी सब निकल गए हैं। सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आ गया और अब हमारी सब्जी बन के रेडी है। मैं यहाँ पे धनिया पत्ती डाल के ढक दूँगी और गैस को ऑफ कर दूँगी। और चलिए इसे सर्व करते हैं। इसे आप स्टार्टर के जैसे भी खा सकते हैं, जिससे सिर्फ चाप को, और इसे आप रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं। बहुत यम्मी ये सब्जी होती है। <clears throat>